दोस्तों, कल का दिन हम सभी देशवासियों के लिए एक प्राउड का मोमेंट था, क्योंकि हमारा chandrayaan 3 मिशन पूरी तरह से सक्सेसफुल हो चुका है। और ये उपलब्धि इसलिए भी बड़ी मानी जा रही है क्योंकि इससे पहले वाला जो मिशन था वो एंड मोमेंट पर आकर पूरी तरह से फेल हो गया था। इसलिए भारत दुनिया का सबसे पहला ऐसा देश बन चुका है जिसने चांद के साउथ पोल पर सफल लैंडिंग की हो। इसीलिए आज इसरो इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन बन चुकी है जो सफल लैंडिंग कराती है। इसीलिए जो बाकी और बड़े बड़े देश हैं उनका भरोसा भी इसरो पर बढ़ गया है और वो भी अपने सैटेलाइट को इसरो द्वारा ही लॉन्च करवाते हैं। लेकिन दोस्तों, इसरो शुरू से इतना ताकतवर नहीं रहा। इसकी कहानी बेहद ही दिलचस्प है और बेहद ही संघर्ष भरी है। इसरो के शुरुआती दिनों में उसके पास लॉन्चिंग पैड तक ले जाने के लिए संसाधन ही नहीं थे। वो अपने जो रॉकेट थे उनको साइकिल पर और बैलगाड़ी पर लाद कर लॉन्चिंग पैड तक ले जाया करते थे। इस तरह से इसरो की शुरुआत हुई। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि कैसे इसरो संघर्ष कर कर आज इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन बना। तो दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो हमारी छोटी सी यूट्यूब फैमिली के साथ जुड़कर इसको और भी बड़ा करें, जिससे कि हम आपके लिए ऐसी ही बिजनेस केस स्टडीज इस चैनल पर लाते रहेंगे। दोस्तों, दूसरे विश्व युद्ध के बाद से ही रूस और अमेरिका में स्पेस किंग बनने की होड़ लग चुकी थी और दोनों ही एक दूसरे को पछाड़ने के चक्कर में पैसा पानी की तरह बाहर आए थे। लेकिन तभी रूस उन्नीस सौ सत्तावन में स्पेस में पहुंचकर अमेरिका से आगे निकल गया। लेकिन उसके कुछ साल बाद ही अमेरिका भी उन्नीस सौ उनहत्तर में चांद पर पहुंच गया और उसने अपने अपोलो 11 मिशन के लिए लगभग 2 लाख करोड़ रुपए खर्च कर दिए थे। लेकिन अगर बात की जाए भारत की, तो भारत का स्पेस का जो सफ़र था वो शुरू हुआ साल उन्नीस सौ बासठ से। और साल उन्नीस सौ बासठ में डॉक्टर विक्रम साराभाई ने भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति की शुरुआत की। बेसिकली ये एक शुरुआती छोटी सी इनकी कदम था अंतरिक्ष में बढ़ने का। और फिर विक्रम साराभाई और उनकी छोटी सी टीम जिसमें ए पी जे अब्दुल कलाम और होमी जहांगीर भाभा जैसे ग्रेट साइंटिस्ट थे, उन्होंने एक साल के बाद इस साल उन्नीस सौ तिरसठ में अपना पहला व्हीकल लॉन्च करने का निर्णय लिया और उस पर तेज़ी से काम करना शुरू किया। उसके लिए इनको ज़मीन की भी ज़रूरत थी। उन्होंने थुम्बा में, चेन्नई का जो एक छोटा सा इलाका था, उसमें एक ऐसी जगह ढूंढी जहां पर ये अपने प्रोजेक्ट को सक्सेसफुली लॉन्च कर सकते थे। इसीलिए इन्होंने चर्च के पादरी से बात की और उनसे चर्च की जो जगह थी उसको लेने के लिए कहा। चर्च का जो पादरी था उन्होंने भी कहा कि जो लोग आसपास के गांव के लोग हैं, जब वो आ जाएंगे उनके सबके सामने आप अपनी बात कहना, फिर वही इसका निर्णय लेंगे कि वो इस जगह को देंगे या नहीं। इसीलिए फिर जो आसपास के गांव थे वो फिर जब चर्च में आए तो उनके सामने साइंटिस्टों की जो टीम थी उन्होंने पूरा प्लान समझाया। तो उसमें सभी फिर गांव वाले थे उनको दूसरी जगह पर शिफ्ट कर दिया गया और उस ज़मीन को लेकर फिर उस पर काम शुरू किया गया। ग्रामीण भी इतने अच्छे लोग थे कि उन्होंने भी इस प्रोजेक्ट में पूरा टीम का साथ दिया, क्योंकि उस वक्त तक लॉन्चिंग पैड तक ले जाने के लिए कोई भी लॉन्चिंग व्हीकल नहीं था। इसलिए जो रॉकेट के जो पुर्जे थे बड़े बड़े छोटे साइज़ के, उनको साइकिल पर या बैलगाड़ी में रखकर साइंटिस्टों की टीम भी और जो गांव वाले थे वो भी इनका साथ देते थे। उसको जो सामान था उसको लॉन्चिंग पैड तक ले जाया करते थे। और लॉन्चिंग पैड पर ले जाने के बाद फिर साल उन्नीस सौ में अपना पहला सैटेलाइट लॉन्च किया और वो रॉकेट बेसिकली साउंडिंग रॉकेट था, जो ऊपर जाकर खाली साउंड का या क्या चीज़ें हैं ऊपर, कैसा माहौल है, खाली उस चीज़ का पता लगाने के लिए भेजा गया था। यहाँ से फिर भारत का जो सफ़र था स्पेस में वो शुरू हुआ और फिर उस लॉन्च के बाद इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी कि इसरो रख दिया गया। और फिर इसरो बनने के बाद से साइंटिस्ट लगे रहे और फिर ये सोचने लगे कि क्यों ना अपना एक खुद का सैटेलाइट डेवलप किया जाए और वे उस सैटेलाइट डेवलपमेंट में लग गए। और कुछ ही सालों की मेहनत के बाद साल 1975 तक भारत ने अपना पहला सैटेलाइट सिस्टम आर्यभट्ट बनाकर तैयार भी कर लिया था। लेकिन फिर प्रॉब्लम ये थी कि सैटेलाइट तो अपना बनकर तैयार हो चुका है, लेकिन उसको जो लॉन्चिंग व्हीकल है यानी कि उसको जो लेकर जाएगा ऊपर, वो पूरी तरह से भारत नहीं बना पाया था, क्योंकि उसमें क्रायोजेनिक इंजन की ज़रूरत पड़ती थी, जो बहुत ही पावरफुल इंजन होता है, ज़मीन से उसको स्पेस तक ले जाने में उसकी मदद करता है। वो टेक्नोलॉजी भारत के पास अभी तक डेवलप हुई नहीं थी, इसीलिए फिर भारत ने अपने दोस्त रसिया से उसकी मदद मांगी और रसिया के कॉस्मोस को अपना ये सैटेलाइट था उसको लॉन्च करने के लिए दिया। और फिर इसीलिए भारत का जो ये पहला सैटेलाइट था आर्यभट्ट, उसको कॉस्मोस ने लॉन्च किया। लेकिन फिर इसरो के साइंटिस्टों ने सोचा कि क्यों ना हम अपनी जब खुद की सैटेलाइट बना रहे हैं तो खुद का लॉन्चिंग व्हीकल भी बनाएं, जिससे कि हमको अपनी सैटेलाइट दूसरों से ना लॉन्च करानी पड़े। इसीलिए फिर जो इसरो के साइंटिस्ट थे उन्होंने ये सुझाव दिया कि क्यों ना अमेरिका और सोवियत संघ जैसे जो बड़े बड़े देश हैं उनसे सैटेलाइट जो लॉन्चिंग व्हीकल है उसकी टेक्नोलॉजी ली जाए और फिर उस टेक्नोलॉजी से अपने यहाँ पर खुद के लॉन्चिंग व्हीकल बनाकर उनको यूज किया जाए। और इसी कड़ी में भारत ने उन्नीस सौ इक्यानवे में रूस के साथ एक डील की, जिसमें रूस से सात क्रायोजेनिक इंजन भारत को मिलने थे। लेकिन रूस ने भी ये साफ कह दिया था कि वो क्रायोजेनिक इंजन जरूर देंगे, लेकिन उसकी टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र भारत को बिल्कुल भी नहीं करेंगे। उधर दूसरी तरफ अमेरिका भी उस टाइम पर भारत से काफ़ी चिढ़ा हुआ था, वो उस टाइम पर पाकिस्तान का साथ ज़्यादा दिया करता था और इसीलिए फिर अमेरिका भी भारत और रूस की इस डील को लेकर उनके खिलाफ हो गया और उन्होंने भारत की इसरो और रूस की कॉस्मोस पर पूरी तरह से बैन लगा दिया, क्योंकि अमेरिका नहीं चाहता था कि भारत को लॉन्चिंग व्हीकल वाली टेक्नोलॉजी मिले और भारत जो काम अब कर सकता है उसको काफ़ी लेट से करे। अमेरिका हमेशा से यही चाहता था। और अमेरिका के इस डील के खिलाफ होने का एक बड़ा कारण ये भी था कि रूस से ये डील लगभग 235 करोड़ रुपए में फिक्स हुई थी, जबकि यही डील अमेरिका की एक और कंपनी 800 करोड़ रुपए का ऑफर दे रही थी, जो भारत ने पूरी तरह से अस्वीकार कर दिया था। इसलिए अमेरिका इस पूरी डील से चिढ़ा हुआ था और वो इसको पूरी तरह से रोकने में लगा हुआ था। इसीलिए जो अब के अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन हैं वो अब भारत की काफ़ी बड़ाई करते दिखते हैं आपको, जो भारत का काफ़ी समर्थन करते भी दिखते हैं। वो उस टाइम पर इसके सबसे ज़्यादा खिलाफ हुआ करते थे और वो 92 में सीनेटर थे, यानी कि सीनेटर जो भारत में एक सांसद की तरह होते हैं। और उन्होंने वहाँ के फेमस अखबार लॉस एंजलिस टाइम्स में एक इंटरव्यू भी दिया था, जिसमें साफ कहा था कि, कि हम नहीं चाहते कि भारत को ये टेक्नोलॉजी मिले जिससे भारत इस काम को जल्दी से जल्दी कर पाए। और फिर जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे में भारत ने यह ऐलान किया कि अब हम किसी से भी लॉन्चिंग व्हीकल की टेक्नोलॉजी नहीं लेंगे, बल्कि खुद की अपनी टेक्नोलॉजी खुद बनाएंगे। और इसी को लेकर फिर वैज्ञानिकों की टीम पूरी तरह से एकजुट होकर काम करने में लग गई और इसीलिए फिर उन्होंने साल उन्नीस सौ चौरानवे के आने तक पूरी तरह से अपनी जो लॉन्चिंग व्हीकल टेक्नोलॉजी थी उसको पूरी तरह से स्थापित कर लिया था। और उस टेक्नोलॉजी के तहत फिर नई जो लॉन्चिंग व्हीकल था उसका नाम दिया गया पी एस एल वी, यानी कि पोलर सैटेलाइट व्हीकल सिस्टम। ये एक ऐसा धमाकेदार सिस्टम भारत ने तैयार किया था जो सैटेलाइट को धरती से सीधा स्पेस में ले जाकर लॉन्च करने की क्षमता रखता था। और उसके बाद तो फिर इसरो ने नई नई टेक्नोलॉजी पर काम करना शुरू कर दिया। फिर उसके बाद इसरो ने टेलीकम्युनिकेशन सैटेलाइट भी लॉन्च किया, जिससे टीवी और इंटरनेट बेहद आसान ही चलने लगा और उससे काफ़ी चीज़ें आसान होने लगी। फिर साल 2008 में इसरो ने चंद्रयान की शुरुआत की और साल 2008 में अपना चंद्रयान मिशन लॉन्च किया। उस टाइम पर चंद्रयान चंद्रमा की सतह पर उतरकर वहाँ का जो इन्वायरमेंट था उसका पता लगाया और ये पता लगाया कि वहाँ पर पानी है। ये दुनिया में सबसे बड़ी खोज थी क्योंकि कोई भी देश वो उस पानी के पता नहीं लगा पाया था, जो इसरो के साइंटिस्टों की मेहनत का नतीजा था। फिर साल 2013 में इसरो ने मंगलयान को लॉन्च किया और वो पूरी तरह से सक्सेसफुल हुआ और उसी के साथ साथ भारत दुनिया का पहला ऐसा देश बना जिसने पहली बार में ही सफलतापूर्वक मंगल पर लैंडिंग की हो। अभी तक मंगल पर पहुंचने वाले केवल 3 से 4 देश ही हैं और अब भारत भी उस क्लब में शामिल हो चुका है जो मंगल पर पहुंच चुके हैं। और मंगलयान की सबसे बड़ी खासियत ये थी कि इसरो ने जो ये पूरा मंगलयान का पूरा प्रोजेक्ट था इसको 400 करोड़ रुपए से भी कम में पूरा कर लिया था। 400 करोड़ बेसिकली बड़ी-बड़ी फिल्मों का बजट होता है और ये उस बजट से भी काफ़ी कम में इसरो ने ये काम करके दिखाया था। इसीलिए जो विदेशी बड़ी-बड़ी जो कंपनियां थी और जो बड़े-बड़े देश थे वो भी इसरो की इस कामयाबी को पूरी तरह से अप्रिशिएट करने लगे। और जहां एक तरफ बाहर के देश अपने सैटेलाइटों को लॉन्च करने के लिए इसरो के पास भेजने लगे क्योंकि वो कम कॉस्ट में काफ़ी अच्छी सैटेलाइट को स्पेस में भेजने का काम करने लगे थे। और इसी के साथ साथ इसरो ने एक साथ सबसे ज़्यादा सैटेलाइट भेजने का रिकॉर्ड भी अपने नाम किया हुआ है। इसरो ने एक साथ 104 सैटेलाइट एक बार में ही भेजे थे। ये रिकॉर्ड पहले रूस के नाम था, रूस ने एक साथ लगभग 37 सैटेलाइट भेजे थे और फिर इसरो ने इस रिकॉर्ड को तोड़कर 104 सैटेलाइट भेजकर इस रिकॉर्ड को अपने नाम पर दर्ज कर लिया है। इसीलिए आज इसरो इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन बन चुकी है जिसका पूरी दुनिया में डंका बजता है। और इसरो की सबसे बड़ी कामयाबियों में से एक है कल वाली, यानी कि 23 अगस्त की कामयाबी, क्योंकि उस वो कामयाबी ऐसी थी जहां पर कोई भी दुनिया का देश अभी तक चांद के साउथ पोल पर अपने सफल लैंडिंग नहीं करा पाया है। भारत से पहले ही रूस ने भी लॉन्च किया था अभी कुछ दिन पहले, लेकिन रूस का प्रोजेक्ट पूरी तरह से फेल हो गया था। तो इसीलिए भी ये उपलब्धि भारत के लिए काफ़ी बड़ी मानी जा रही है क्योंकि पहली बार में ही चांद के साउथ पोल पर लैंडिंग करना कोई आसान काम नहीं है। इसलिए हम सब भारतवासियों के लिए एक प्राउड का मोमेंट है। तो दोस्तों आज की इसरो की स्टोरी में इतना ही। वीडियो कैसी लगी कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें और thanks for your valuable time.